हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप फिट फाट होंगे और अपनी लाइफ को बेहतर करने के लिए काफी प्रयास कर रहे होंगे। ArvindSir Motivation चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि इस साल, ये जो साल 2023 का होने वाला है, यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन की जगह आपकी कितनी स्किल्स आप एक्वायर कर पाते हैं, नई नई स्किल्स, उसकी एक प्रमुखता रहने वाली है। केवल इस बेस पे कंपनियाँ हायर नहीं करने वाली हैं कि आपने बड़े IIT से किया है, बड़े IIM से किया है, जबकि वो ये देखना चाहती हैं कि आप कैसे अच्छी स्किल्स को अपग्रेड कर रहे हैं और उनके लिए काम के हैं। आपने कई बार देखा होगा कि कई बार इंजीनियरिंग करते हैं बच्चे, मैकेनिकल से इंजीनियरिंग की, लेकिन वो उनमें से बहुत से बच्चे आपकी IT sector में या सॉफ्टवेयर कंपनी में काम कर रहे होते हैं। कंपनियाँ आती हैं, वो देखती हैं कि बच्चा मैकेनिकल का है या सिविल का है, फिर भी वो IT के लिए अगर सही है तो वो ऑफर कर देती हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ की अहमियत ज़्यादा नहीं रह जाती कि क्या क्वालिफिकेशन आपकी है। आज के ट्रेंड में ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप कंपनी के लिए क्या ऑफर कर सकते हैं, और ये ऑफर होगा नए स्किल से ही। इसी का डिस्कशन करेंगे और वो स्किल्स कहाँ से सीखनी चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर ये चा-, अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा। ArvindSir Motivation चैनल को Subscribe कीजिएगा। Instagram पे फॉलो करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसा आपने थंबनेल पढ़ा ही होगा कि IIT IIM की बात ना करें, बात करें स्किल्स की और कराएँ, कमाएँ 24 लाख रुपए महीना या 2 लाख रुपए, 24 लाख रुपए सालाना या 2 लाख रुपए महीना। तो कैसी ये चीजें हो सकती है? देखिए, क्या साल 2023 स्किल्स रहेंगी प्रायोरिटी, मतलब आपके पास क्वालिफिकेशन से ज्यादा स्किल्स की प्रायोरिटी रहने वाली है। तो इसका आंसर है जी हाँ, ऐसा ही होने वाला है। एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग ईयर 2023 में अधिकतर कंपनीज ऐसे कैंडिडेट्स को प्रेफरेंस देंगी जो काम के दौरान अपने टैलेंट और स्किल को अपग्रेड करता रहे, निखारता रहे। अगर पूरे कैरियर में लैंडस्केप की बात करें तो वेरियस स्टाफ जो कंसल्टिंग कंपनीज होती हैं वो उस पर काफी दबाव भी दे रही हैं कि हमारा जो स्टाफ है वो लर्निंग एबिलिटी या अच्छी नई नई स्किल सीख के काम में आए। तो ये साल 2023 लर्निंग का साल है या स्किल्स अपग्रेड करके करने का साल है। अब यहाँ देखिए, नई टेक्नोलॉजी में स्किल बनाना है जरूरी। क्यों बनाना है जरूरी? Recruitment services company team lease services की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग रीस्किलिंग, रीस्किलिंग का मतलब है कोई स्किल आपको आती है फिर आप उसको फिर से सीख रहे हैं, अपग्रेड कर रहे हैं, और अप स्किलिंग जैसे ट्रेंड्स के बढ़ने की उम्मीद है। रीस्किल कीजिए, धार लाइए और उसमें और बेहतर चीज सीखिए, तो आप अपग्रेडिंग कर लीजिए, अप स्किलिंग कर लीजिए। ग्लोबल लेवल पर भी जो इंडस्ट्रीज काफी खुल के आएँगी उसमें बायोफार्मास्यूटिकल्स, Technology, Technology आप जानते ही हैं, आईटी वगैरह, digital industries, food science industries में अब स्किलिंग फ्यूचर की बेहतर राहें खोली जाएंगी। इसके अलावा बात देखिए, स्किल्स को अपग्रेड करना जरूरी, अपडेट करते रहना जरूरी क्यों है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की फ्यूचर ऑफ जॉब्स की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2025 तक 50% एम्प्लॉइज को, आधे एम्प्लॉइज को रीस्किलिंग और अपस्किलिंग की जरूरत होगी। यानी अभी जो हम 2023 में हैं, दो साल के बाद तक ही 50% ऐसे लोग होंगे जिनको स्किल्स को या तो अपग्रेड करना होगा या रीस्किलिंग करनी होगी। इसकी जरूरत पड़ेगी क्योंकि समय के साथ काम करने के तरीकों में बहुत ही तगड़ा चेंज होता जा रहा है। अधिकतर इंडस्ट्री वर्किंग वर्क प्लेस से रिलेटेड ट्रेडिशनल स्किल्स के बजाय फ्यूचर में जो चीज इस्तेमाल होनी है, फ्यूचर के स्किल्स के लिए शानदार सैलरी देने के लिए तैयार रहेंगी। तो कुल मिला के ध्यान ये रखना है कि आप कहीं से भी अच्छी जगह से पढ़ रहे हैं या कम अच्छी जगह से पढ़ रहे हैं, आपका फोकस होना चाहिए कि हम नई नई स्किल्स को कैसे सीखें। उसी स्किल्स यानी फ्यूचर स्किल्स पे ही कंपनी दांव लगाने को तैयार है। केवल डिग्री या क्वालिफिकेशन से ही बात बनते नहीं दिखेगी 2023 में। तो आप अगर अच्छे इंस्टीट्यूशन में हैं और स्किल्स भी सीख रहे हैं तो सोने पे सुहागा। अगर आप किसी बहुत शानदार इंस्टीट्यूशंस में नहीं हैं तो भी मन को निराश ना करें। अगर स्किल्स आपके पास हैं तो आप उन सबको बीट कर देंगे। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। स्किल्स को सही प्लेटफॉर्म से सीखना जरूरी है। कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स भी हैं जहां से आप सीख सकते हैं, जैसे कि कोर्सेरा, अपग्रेड, स्किल शेयर। ये कुछ प्लेटफॉर्म्स है जहां पर आप स्किल्स को अपने अपग्रेड कर सकते हैं। गलत स्किल ना सीखिए, राइट प्लेटफॉर्म से सीखेंगे तो आपको बेहतर स्किलिंग आपके पास होने जा रही है। कौन से सेक्टर्स में ज्यादा डिमांड रहेगी? अब 2023 में कौन से सेक्टर्स हैं जहां पर आपकी डिमांड ज्यादा रहने की उम्मीद है? तो टेक्नोलॉजी वाला सेक्टर है, MedicalProfessionals हैं, दवाओं कंपनी में जो काम करते हैं, Accounting है, SoftwareEngineering है, Salesanddevelopment, Marketingcommunication, CustomerService and QualityAnalysts। ये कुछ सेक्टर्स हैं जहां पर ज्यादा जॉब आएंगी और अपनी स्किल्स को आप अपग्रेड करेंगे तो ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस कर पाएंगे इस स्ट्रीम्स के अंदर। अपने लिए कुछ पर्सनल गोल्स भी बनाए। देखिए, अपने जो आप अपग्रेड करेंगे स्किल्स को, उसके लिए पर्सनल गोल्स भी बनाए कि आपका भी बेहतर डेवलपमेंट हो सके। जैसे कैरियर में आगे बढ़ने के लिए पर्सनल प्रोग्रेस के कुछ गोल्स इस तरह बनाए जा सकते हैं। मैं खुद, खुद को फ्यूचर के स्किल सीखने का मौका दूंगा, यानी मैं फ्यूचर स्किल सीखूंगा। इस ईयर, दिस ईयर कम से कम 3-4 नए स्किल्स का कोर्स करूंगा, जिससे आप स्किल्स को आप बेहतर कर सकें। ये डिसाइड कीजिए, अपने लिए गोल बनाइए। हर हफ्ते मैं अपने क्षेत्र में कम से कम एक व्यक्ति से कांटेक्ट करूंगा ताकि मेरा नेटवर्क बढ़े और मैं उससे सीख सकूं। जहां भी आप काम कर रहे हैं उसी कुम, कुंडूप की मुंडूप नहीं बनने की जरूरत है। आप अपने नए नए लोगों से दोस्ती कीजिए और उस फील्ड में उनसे सीखने का बड़ा मौका आपको मिलेगा। तो हमेशा जब भी नए लोगों से मिलते हैं, नई विचारधाराएं आपको मिलती हैं, नए ओपिनियंस मिलते हैं, नए थॉट्स मिलते हैं, तो ओपन रखिए। ये नहीं कि मुझे अपने से ही मतलब है, किसी और से लेना देना नहीं। इस तरह प्रोग्रेसिव थिंकिंग नहीं अचीव की जा सकती है। और मैं अपने काम से रिलेटेड अपने थॉट्स रखने में हिचकिचाऊंगा नहीं। कोई मीटिंग चल रही है, वहां पर अपने काम को लेकर कोई थॉट है तो उसको प्यार से आप जरूर रखिए। ऐसा ना कीजिए कि थॉट शेयरिंग बंद कर दीजिए। ऐसा करिए जिससे आप कोई थॉट रखेंगे, अगला कोई समझेगा, आपका मैनेजर या जो टीम ग्रुप के मेंबर्स हैं वो उस पर क्रॉस थॉट रखेंगे, जिससे वो एक हेल्दी डिस्कशन हो सकता है और आपको नया सीखने का मौका मिल सकता है क्या भाई इसमें ऐसी भी चीजें होती हैं। अपनी लाइफ में वर्क लाइफ बैलेंस जरूर बनाइए। घर और ऑफलाइन, घर और ऑफिस के बीच में समय को निर्धारित कर लीजिए। एक दूसरे को मर्ज ना कीजिए, जिससे आप बेहतर लाइफ भी जी सकें, काम अच्छा कर सकें और बेहतर लाइफ भी जी सकें। तो ये कुछ बातें थी जो हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। इस साल के लिए ये बात ध्यान रखिएगा, केवल क्वालिफिकेशन से बात नहीं बनेगी, आपकी स्किल्स मैटर करेंगी। ये स्किल्स आप जितनी जल्दी सीख लेंगे, जितना अपग्रेड कर लेंगे, उतना ही सुनहरा भविष्य आपका होने वाला है 2023 में। उम्मीद करता हूं ये वीडियो काफी हेल्पफुल रहा होगा या इंटरेस्टिंग रहा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ArvindSir Motivation चैनल को Subscribe कीजिएगा। Thank you very much, wish you all the best.